वेल्कम स्टूडेंट्स रेश्यो अनेलिसीस क्विश्य नंबर 51 फ्रॉम दा फॉलोइंग डेटा केल्कुलेद इन्वेंटी ट्रनोर रेश्यों ग्रोस प्रोफिट रेश्यों इस 20 परसेंट आप इसके आगे कुछ नहीं लिखा हुआ तो इट मीज यह जो 20 परसेंट है यह रिवेन्यू फ्रॉम ऑप्रेशन का है यह अंडर्स्टोड होगा ठीक है तो देखिए इसमें कैसेल क्रेडिट सेल और रिटन इन्वार्ड दिया हुए है तो देखिए रिवेन्यू फ्रॉम ऑप्रेशन कैसेल क्रेडिट सेल माइनस रिटन इन्वार्ड तो देखिए 1 लेक्स 50,000 2 लेक्स 50,000 माइनस 15,000 25,000 तो यह बचेगा 3 लेक्स 75,000 यह आपकी सेल आगे रिवेन्यू फ्रोम उप्रेशन आगया आप देखिए ग्रोस प्रोफिट 20 परसेंट दिया हुआ है तो 3 लाख 75,000 का 20 परसेंट लेंगे 75,000 उपर हो गया ठीक है अब कोस्ट ओफ रिवेन्यू फ्रोम उप्रेशन इस इक्वाल टू रिवेन्यू फ्रोम उप्रेशन माइनस ग्रोस प्रोफिट 3 लाख 75,000 माइनस 75,000 3 लाख रुपे बचिए आपका ठीक है अब आपने क्या करना है एवरेज इन्वेंटरी लेना है ओपनिंग इन्वेंटरी प्लस क्लोजिंग इन्वेंटरी डिवाइड़ बाई 2 तो देखिए ओपनिंग इन्वेंटरी 25,000 रुपे दिया हुआ है क्लोजिंग इन्वेंटरी 35,000 रुपे दिया हुआ है दो से डिवाइड करेंगे तो average inventory 30,000 रुपए आगे आपका ठीक है अब आपने inventory turnover ratio निकालना है cost of revenue from operation divided by average inventory 3,000,000 divided by 30,000 is equal to 10 times यह अफकांस्वर आजाएगा ठीक है calculate inventory turnover ratio, average age of inventory opening inventory, closing inventory देखिए average inventory, opening inventory plus closing inventory divided by 2 तो यह आपको दिया हुआ है 54,000 plus 66,000 divided by 2 is equal to 60,000 यह आपका average inventory आगे आगे आप इसमें क्या दिया हुआ है revenue from operation, gross profit 20,000, 40% revenue from operation तो देखिए revenue from operation दिया हुआ है 5,000,000 अब gross profit 40% जो है revenue from operation का है तो 5,000,000 का तो यह आपका कितना बच गया है तो यह आपका कितना बच गया थ्री लेक्स आप inventory turnover ratio cost of revenue from operation divided by average inventory 3,000,000 और average inventory आपका है 60,000 यानि 5 टाइम आगे आपका अब इसमें पूछा है average age of inventory, average age of inventory, average age of inventory, average age of inventory 365 upon five, 73 डेज आजाएगा आपका, तो देखिएंगे, opening inventory, closing inventory, revenue from operation, gross profit on cost दिया हुए है यहां पर तो देखिए average inventory, opening inventory plus closing inventory divided by 2 42,500, 36,500 divided by 2 40,000 रुपए average inventory आगे आपका revenue from operation आपको दिया हुआ है 3 lakhs, gross profit 20% cost का दिया हुआ है आप देखिए cost ज़्यादा होती है, cost कम होती है, revenue ज़्यादा होता है ठीक है तो हम क्या करेंगे 3 lakhs into rate upon 100 plus rate 50,000 रुपए आगे आपको ठीक है, तो cost of revenue from operation is equal to revenue from operation minus gross profit तो 3 lakhs minus 50,000 is equal to 2 lakhs 50,000 आप देखिए inventory turnover ratio निकालेंगे, cost of revenue from operation divided by average inventory 2 lakhs 50,000 divided by 40,000, 6.25 time यह आपका inventory turnover ratio आगया, ठीक है, अब इसमें average age नहीं पूछा है, केवल इतना ही answer देना है, और आपने क्या ध्यान रखना है, आपने ध्यान रखना है, gross profit on revenue from operation और जो given है, revenue from operation given है, तो हम क्या करेंगे, revenue from operation into rate अपन 100, सीधा निकाल लेंगे, ठीक है, gross profit on revenue from operation दिया हुआ है, आपको cost दी हुई है, तो हम क्या करेंगे, cost into rate अपन 100 minus rate क्यों, क्योंकि जो यह cost होती है, यह revenue से come है, इसलिए हमने percentage को minus कर दिया, gross profit on cost दिया हुआ है, और आपको cost ही given है, तो cost into rate अपन 100, और gross profit on cost दिया हुआ है, और given है revenue from operation जैसे question number 53 में था, तो revenue from operation into rate, आप देखिए revenue from operation ज्यादा है, तो जो 100 है, उसमें rate को क्या कर देंगे, प्लस कर देंगे, तो हमने इस formula को इसमें याद रखना है, 54, calculate inventory turnover ratio, 2017, 18, 18, 19, दो साल का निकालना है, तो देखिए inventory, inventory, 2017, 18, 2018, 19, रूपेज, 11 lakhs, 15 lakhs, revenue from operation 75 lakhs, 93 lakhs, 60,000, gross profit, 20% cost का दिया हुए है, और in the year 2017, 17, 19, inventory, decrease by 3 lakhs, 3,000 से कम हो गया, तो हमारा देखिए opening inventory, ये तो हमारा closing है, opening inventory, 3,000,000 से कम है, 3,000,000 से कम हो गया, तो यानि 14,000,000 ज्यादा था, ठीक है, अब आपनी क्या करना है, average inventory, पहले 2017, 18 का निकालेंगे, average inventory, opening inventory, plus closing inventory, divided by 2, तो opening है 14,000,000, 11,000,000, बटे 2, 12,500,000 रूपे, ये आपका opening inventory आगया, ठीक है, अब आपने क्या करना है, आपने inventory turnover ratio निकालना है, तो inventory turnover ratio निकालने के लिए, हम क्या करेंगे, revenue from operation, आपको दे रखा है, 75,000,000 रूपे, gross profit, 20% cost का दिया हुआ है, ठीक है, तो 75,000, 75,000, इन्टू 20 बटा, 120 लेंगे, 12,500,000 ये आपका क्या आगया, gross profit आगया, ठीक है, तो cost of revenue from operation, 75,000,000, minus 12,500,000, is equal to 62,500,000 उपका आगया, ठीक है, अब inventory turnover ratio निकालना है, तो cost of revenue from operation, divided by average inventory, तो 62,500,000, 12,500,000, five time, ये आपका जाएगा, ठीक है, इसके बाद, 2018,19 का निकालना है, तो 2018,19 में देखिए, average inventory में, opening inventory हो गया, 11,00, closing हो गया, 15,00, बटे दो, तेरा लाख रूपे, ठीक है, revenue from operation, 93,60,000, gross profit 20% cost का दिया हुआ है, तो 93,60,000, इंटू 20 वटा 120, इस, तीन, छे पंजे तीस, छे छे चाथ तीस, जीरो जीरो जीरो, 15,60,000 रूपे आ गया, तो देखिए, cost of revenue from operation, 93,60,000, माइनस, 15,60,000, तो इस भी से घटाएंगे, तो 78,000, बच गया, ठीक है, तो inventory, ट्रोवर, cost, revenue from operation, और average, inventory, अठाटर लाख, बटे, तेना लाख, six time, आपका, आणसुरा जाएगा, inventory, जो है, 2017, 2018, 11,00, और revenue from operation, जो है, वो 75,00, है, इसको आप सही कर लेना, या, question number 54, inventory, जो है, 2017, 2018, 11,00, और, 18,00, पंद्रा लाख, रुपए दिया हुआ है, ठीक है, revenue from operation, 75,00, और 93,00, 60,000, रुपए दिया हुआ है, gross profit, cost पर दिया हुआ है, और यह लिखा हुआ है, कि जो आपका, ओपने, ये closing inventory, ना, ये 3,00, से reduce हुआ है, तो ओपनिंग, चोदा लाख हो गया, तो average inventory, opening inventory, plus closing inventory, by 2, 14,00, प्लस 11,00, divided by 2, 12,50,000 आ गया, ठीक है, revenue from operation, 75,00, दिया हुआ है, 20% gross profit cost पर है, तो 75,00, into 20 upon, 120 करेंगे, तो आपका, ये 12,50,000 रुपए आ गया, gross profit, अब gross profit को, इसमें से माइनेस करेंगे, तो ये आपका क्या बच गया, cost, cost, divided by average inventory, inventory turnover ratio, कितना आ जाएगा, 5 times, इसके बाद, 2018, 19 में, average inventory के लिए, ये opening हो जाएगा, ये closing, तो opening plus closing by 2, 13,00, रुपए average inventory आ गया, revenue from operation, 93,60,000 दिया हुआ है, gross profit 20% cost पे, तो 93,60,000 into 20 upon 120, 15,60,000 आ गया, माइनस करके, 78,00, बचेगा cost, तो inventory turnover ratio, cost of revenue from operation, divided by average inventory, 78,00, divided by 13,00, 6 times, जो है, ये आपका अनस्वर होगा, क्यूशन नमबर 55 देखिए, क्यूशन नमबर 55 में, क्यूशन नमबर 55 देखिए, तो revenue from operation, cost of revenue from operation, cost of revenue from operation, आपको गिवन है, 5,60,000 रुपे, ठीक है, purchase, 4,40,000 रुपे, wages, 1,30,000 रुपे, क्यारेज इन्वार्ड, 15,00, 15,000 रुपे, 15,000 रुपे दिया हुआ है, और opening inventory, जो है, 75,000 रुपे दिया आपका है, तो देखिए, cost of revenue from operation, is equal to opening inventory, plus purchase, plus carriage, plus wages, minus closing inventory, आप देखिए, opening inventory, 75,000 रुपे है, परचीज, 4,40,000 रुपे है, carriage, आपका 15,000 रुपे है, wages, 1,30,000 रुपे है, closing inventory, जो है, given नहीं है, और ये 5,60,000 रुपे दिया हुआ है, तो देखिए, इनका total करेंगे, हम 75,000 रुपे, 5,30,000, 6,30,000, 6,60,000, 6,60,000, minus closing inventory, is equal to, 5,60,000, तो जो closing inventory है, वो आपकी one lex बज़ जाएगे, ठीक है, तो average inventory, opening inventory, plus closing inventory, by two, तो opening inventory, आपकी 75,000 है, closing inventory, one lex है, by two, 82,000, 87,500 रुपे, ये आपका average inventory आ गया, inventory turnover ratio, निकालेंगे, cost of revenue, from operation, divided by, average inventory, पांच लाग साथ हजार, बटे, 87,500, ठीक है, 6.4 time, ये आपका answer आ जाएगा, ठीक है,